हेलो फ्रेंज वेलकम बैक टू अनादर वीडियो अब हम रियक्शन करने वाले हैं एक बहुत इमोशनल बयान पे जिसका जो जिनका जो टाइटल है और जो बयान है जिनका यह उनका नाम है पीर अजमाई राजा कादरी ताकिर पाकिस्तानी पाकिस्तान से है यह और अबू ज जहल और एक ताजिर का वाक्या है यह जो की टाइटल है टाइटल है वीडियो का और जो जिनका यह बयान है उनका नाम है पीर अजमाई राजा कादरी इनकी वीडियो हमने फॉस्ट एवर टाइम हम अपने चैनल पर लेकर आ रहे हैं जो जो इनका फैन है या फिर इनको सु को क्योंकि पहली बार हम की देख रहे हैं हम are इंडायन इसी वीडियो के बारे में और आप लोग जरूर जरूर राइक कर के जाए विडियो अगर आपको इनकी वीडियो पसंघे़ है उसके बारे में इंडायन बात करें designer और कम्प्लीट वीडियो को देखना, बीच में स्किप मत करना, फिलाल हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं. और करमा आया, ये वो दोर था जब नबी पाक अलिक सलाम ने अभी इलान नबुबत फरमाया था, और वो इसलाम पर गुर्बतों के दिन थे, सारा मक्का जब जत्था हो जाता है, फिर तो बंदे की बड़ी बात होती है, और जब एक एक दो दो संगी हो तो फिर मुश्कल होत मुख्तलिब कुतब में मुख्तलिब लफज मिलते, कहते हैं वो दो उंट मैं गाउं से लाया, मक्के में मैंने बेचने थे, जब मैं मक्के पहुंचा तो पहली मुलका थी अबुजाल से हो गए, मुझे कहने लगा, यहां एक शख्स ने दावा किया, नबुवत का, उसके क आते हैं, कहते हैं, उसे उंट पसंद आगे, उसने खरीद लिए, मैंने का पैसे तो कहने लगा, कल दे दूगा, यहाला कैमने लेका है, उसके धर लेने गया, तो कहने लगा, कल दूगा, मोटल भी नहीं होते थे, परदेशी बिचारे, बड़े उनके लिए मुश्किलात हो के वक्त गुजारता हो, मेरे पैसे दे मैं जाओ, कहते हैं, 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 कहते शैबा, अखनस बिन शुरै, कबू सुफियान, सब बैठे थे, मैं करीब गया, मैंने का, मक्के के सरदारो, मैं तुम्हारे शेहर में लुट गया, मेरे लिए मुश्किल बन गई, कहा क्या हुआ, कहने लगे, एक आदमी ने मुझ से दो उंट खरीद लिए, वो मेरी कुल याब कहता है, जा दोड़ जाई, कुछ नहीं है, मेरी मदद करो, कहते हैं ओतबा बोला, कहने लगा, किस अटाकरत है हमारे होते हुगे, तेरे पैसे दबा जाए, कहते हैं जब उसने ये कहा तो मेरे अंदर उम्नीद की किरन चमकी, कि मेरे मिल जाएंगे, कहते हैं कौन है मैंने कहा कि अबू जहार किते हैं उसने साथ ही ना गर्दक जुमाली करने लगा ओखो वो तो बहुत बड़ा गुंडा है तो उ कहां उलच गया वो तो पैसे नहीं मिलते किते हैं अब तो मेरे पाउं तले जमीन निकल ले ये ताजर ना जब डूबता है तो खुद कुशी करता है माहाँ इसलिए कि जब किसी इंसान की कुल पुझी एक ताजर के साथ बहुत सारे लोग वबस्ता होते हैं ये दौलत की महबद ना समझें इसको बहुत बड़ा उलचा होता है और हमारे हाँ जब लोग रूज पे होते हैं तो सज्जन भी बड़े होते है और जब इनसान डूबने लगता है तो उसका हाथ भी कोई नहीं थामता सारी उमर याटा गुद है लखा कीते नहीं पेड़े वकत आया ही ते मुहम्मद बक्षा कोई नहीं हो बैठा नेड़े आपको पता है कुछ करीब भी नहीं आता गुर्बत के दिनों में कहते हैं मैं कापने लगा अब मैं क्या करूंगा मेरी बेटियां मेरे बच्चे तो रोएंगे इदर देखना मेरी तरफ कहते हैं सामने ना बैतुल्ला शरीफ के साथ टेक लगा के आमिना के लाल बैठे था सादा सा लिबास सादा सा हुजूर ना कोई तस्वी पढ़ रहे थे उत्बा ने माजल्ला सुम्मा माजल्ला नकले कुफर कुफर ना बाशद पबती कसी मजाक किया करने लगा वो जो बैठे ना वो तेरा मसलाल कर सकते वो कहते उसने ये कहा और बाकी हसने लगे मुझे समझ ना आई कि भीजते भी है और हसते भी है उन्होंने तो माजल्ला मजाक किया ना कि आजकल तो बड़ा सारा मका मुखालफ है तो वो कैसे जाएंगे और अबू जाल सबसे बड़ा मुखालिफ है कहते हैं मैं आईस्ता इस्ता करीब गया गरीब आदमी डरता है न बिचारा वजीरों से भी पीरों से भी कामता रहता है कहते हैं मैं आईस्ता इस्ता करीब गया और पीछे जाके बैठ गया मेरा दिल था कि वो फारिग हो के मेरी तरफ देखेंगे तब मैं डर रा था, सैम रा था लेकिन कहते हैं मैं कुर्बान जाओं अभी मैं पूरा बैठा भी नहीं था कि मदीने के चांज ने मेरी तरफ रुख फेर लिया حضور ने रुख फेरा और कहते हैं दो जुमले नभी पाक ने कहे तो मुझे यू लगा जैसे परदेश में मुझे मेरी मा मिल गई हो कहते हैं दो जुमले, मैं खुल के रोया दो जुमले सिर्फ पहला जुमला माबू ने फरमाया परदेश ही लगते हो और दूसरा फरमाया परेशान लगते हो एक वारी मेरी या अक्षी या चों ओना नेत्थुरू पूंजे संद हुनते चसका पह गया रोने दा हुनते चसका पह गया रोने दा ते हर मेंने या हो जारी दा कहते हैं नभी करीम अलेक्स सलाव ने जब पूछा तो मैं रोया मैंने का माबूबा मैं आपको जानता तो नहीं पर परदेश में लोट गया हूँ कहते हैं मैं रोने लगा तो हमदूर ने फर्माए चुप कर रोने की बात नहीं मेरे काल्दे पे थब्की दी फरमाया परिशान नहो पहला ही जुमला पूछा भी नहीं काम क्या है ये भी नहीं बताया मस्ला क्या है मापू हूँ फरमाने लगे चुप कर आंसु पूछ ले जैसे तू कहेगा न वैसे ही हो जाएगा गो बरेली के इमाम बोले और फर्माने लेगे गम्जदों को रजा मुझदा दीजिये के है गम्जदों को रजा मुझदा दीजिये के है बेकसो का सहारा हमारा नभी सबसे अला हो आला हमारा सबसे बाला हो आला कहते हैं नभी करीम अलेक्सलाम ने फर्माया जैसे तू कहेगा वैसे ही कहते हैं फिर हुजूर ना मेरा बाजू पकड़ा और घार लाए तालुक नी पूचा रिश्टा नी पूचा काम नी पूचा फिर हुजूर ने मुझे चटाई पे बिठाया मैं कई दिनों का भूका था दिलों के हाल जानने वाले रूसूल ने मुझे सिरका दिया खाना दिया शहद दिया दूद पिलाया जब मैं सेर हो गया ना और कुछ मुझे तसलीख हुई तो फरमा जे लगे बता तेरा मसला क्या है मैंने का या रसूल अल्ला स्लिल्ला अल्यूशलम दो उंट बेचे थे हुजूर को जानते नहीं अभी तक दो उंट बेचे थे खरीद ली अबू जहल ने पहले तो आज कल करता रहा अब कहते है दोड़ जा कोई नहीं हुजूर पर देस में लोट गया सरदारों के पास गया हूं तो वो कहते हैं वो तो सबसे बड़ा गुंड़ा है वो तो नहीं देगा कहते हैं मैंने बड़ी बाते सुनाई तो माबूब ने हलका सा जुबला काख सवाद नहीं मिश्री अंदर असा खंडा मी चक डिठी या इना सारियां शैमा नालों गला सजन दीयां मिठियां जरूने करना कुछ नहीं ना हुता उनके दावे लंबे चोड़े होते हैं और जरूने कुछ करना होता है नں वो तो मुक्तसर बात करते हैं हुज्रूर्माने लगए कोई प्रेशानी वाली बात भी देने क्यों नहीं पैसे देगा के बहल की सी बात जुर्फ अन्मा ने लगे चले मैं तेरे साथ चलता हूँ ये काउंसलर साथ कभी रुकाबे लिक दे तो इनकी मेर बनी और टेलीफून कर दें तो फिर तो वो कहते हैं तीन साल का इसान तेरे उपर चड़ गया है ये मैंने पूरा ही फूम कर दिया तेरे नाम का आलनके जब वोट लेने आये थे तो कहते थे मैं काउम का खादिम हूँ और फिर ये काउम का गरीब आदमी दर्वाजे पर जाके बैठता है पता चलता है चोधरी साब टूथ पेस्ट कर रहे हैं फिर पता चलता है ब्रेड ठंडा हो गया ता तो गरम होने गया फिर पता चलता है कि गाड़ी बार आके पुछते हैं गड़ी कराई या शरम करो शरम करो वारस्षा मान करी ना वारसा ना रब बे वार्सा करके मार दे अगर अल्ला ने तुम्हे एजास दिया तो गरीबों को रोल के मारोगे शर्म नहीं आती कल तक कहते थे कौम के खादम है आज उसी कौम का ये हाल करते हो तुम्हे इसाब देना पड़ेगा सुबह कयाब अल्ला तुमसे पूछेगा जिसके जिम्हे अल्ला ने कुछ लोगों की ड्यूटी लगाई रियाया बनाया उसे अपनी रियाया के बारे में जवाब देना पड़े कहते हैं नभी करीम अलिक स्लाम ने फर्माई चल मैं तेरे साथ चाथ कुर्बान जाओं नभी करीम ने नजरें जुकाई है सादा साही मामा सादा सालिबास और सारे रस्ते मैं बातें करता रहा पर घुजूर ना हलका हलका मेरी तरफ देखतें पर बोलतें कुछ नहीं कहते हैं मैं रस्ते में सोचने लगा कि वो तो बड़ा गुंडा है और माबूब तो बोलतें भी दीमा दीमा है उसके साथ बात कैसे करेंगे मैं सौब आतें करता हूँ ये एक जवाब देतें लेकिन जब उसके दर्वादे पर पहुंचे दस्तक दी बार निकला तो गते मुस्तफा की जुकी हुई नजरों को मैंने उठते हुए देखा वो हलका यारा तो बरेशम ती तरह नर्व रिज्म रहक को बातिल वो तो फौलाद है मौमिन कहते हैं उठती हुई देखी नजरे और मेरे हबीब पाक ने नजर उठाई और एक जुमला और उस जुमले के अंदर ताकते खुदाई है वजूर ने वरमाया तेरा क्या ख्याल है पैसे दबाने वाले और लोगों को सताने वाले बड़े होते हैं तु सरदार बनता है गरीबों का खुन चूस के सरदार बनेगा इन बिचारों पे जल्म करके ला इसके पैसे ला क्योते हैं उसकी टांगे काबने लगी काने लगा जिए मैं अभी लाया उदर से उतवाणे बंदा बेजा काने लगा पता तो करो पीछे जाओ तु से बनता क्या है वो जसूस भी खड़ा चाओ अभी लाया जी मैं फटाफट पैसे लाया बनु आराश क कबीले के वस्याभी केते हैं नभी ये पाक अलेक्स सलातु सलाम ने पैसे मुझे दी और फरमाया अबुजाल तेरी आंगदा शिकायत ना है कि वो लगाजे नहीं आएंगे किते हुजूर्ण ने मुझे पैसे दीए कुर्बान जाओ महबूबा तेरी शान पे मेरे काम आए हैं मेरे साथ आए हैं मुझे पे मेरबानी की है और मुझे से फर्मा रहे हैं तू अगर इजाज़त दे तो मैं जाओ तू अगर इजा खुद भीकने खुद ही कहें मंगते का भला हो तू कह तो जाओ कहते हैं मैं रो पड़ा मैंने का माबुबा नाम क्या है उस शानो वाले बाव का नाम बता दे जिसके हाँ आप जैसा नूर नगर पैदा हुआ उस शानो वाली माँ का नाम बताएं जिसने आप जैसा लाल जना कभी लाँ बताएं तो मेरे हबीब ने फर्मया छोड तेरा काम ओ गया ना नाम छोड तो कहते हिखुद्ध गुजर गज़하기 तो वो जासूस पीछे था वो मुझे कहने लगा मेरे करीब आया तो कहने लगा इनके पास ना जाना यह जादू का रहे वाव एक्चली इसके अंदर मतलब जैसे आपने देखा कि हुजूर के बारे में है और उनके किस तरह से उन्होंने एक परदेशी की मदत की है वो है डेफिनिटली अगर कोई आपके देश में आ रहा है बहार से और उसके साथ बुरा हो रहा है तो आपकी जिम्मेदारी है उसकी हल्फ करना यह मतलब इस तरह की सीख है इसके अंदर और उनके नूर के बारे में और उनकी अच्छाई के बारे में इसके अंदर बताया है और डेफिनिटली हमारी फर्स्ट मूवी थी राजा कादरी जी की और इनोंने जो भी हमें मतलब बताना चाहा है डेफिनिटली वन अफ दा बेस्ट वीडियो है यह पीर आजमा जी की लेकिन एक बात जरूर है इनकी पहली वीडियो हमें बहुत जादा पसंद आई है दिल क आप लोग शेयर कीजिए आपने फ्रेंस और फैमिली में चानल सब्सक्राइब कीजिए और यहां तक वीडियो देखने के लिए थैंक यू पो बोचिंग इस वीडियो मिलते आप से इस तरीके नेक्स वीडियो में तब तक के लिए टाटा बाबाए और टेक केर